बंगाल में निवेश के लिए उत्सा की कमी नहीं है मुसीबत है सरकार ने जो माहूल बनाया है कट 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 का जो कल्चर बनाया है सिंडिकेट के हवाले बंगाल दे दिया है उसी के कारण ये माहूल बिगरता गया है जब भी मैं विदेश में प्रोबासी बंगाली बहनों बाजयों से मिलता हूँ तो अपनी मात्रू भूमी के लिए योगदान देने के लिए हर बंगाल का बेटा बेटी अध दुनिया में कहीं भी होगा वो यहां के लिए कुछ करना चाहता है लेकिन उनकी सिर्फ एक ही सिकायत रहती है कि वो योगदान करे भी तो कैसे करे आज के पस्चिम मंगाल में किराये पर अगर किराये पर बिल्निंग भी लेनी हो तो उसमें भी कट लगता है और यह ऐसे बदमासी कर रहे हैं कि दोनों तरफ से कट लेते हैं मिना सिंडिकेट की इजाज़त के किराये पर बिल्निंग भी नहीं ले सकते इस तिती को पस्चिम मंगाल के बारे में बनाई गई इस धारना को हमें मिल करके बदलना है और इसलिए यहां आसोल परिवर्टन लाना है यहां पूर बहार से कमल खिलाना है साथियों मंगाल का अविकास तब तक संबव नहीं है जब तक यहां सिंडिकेट का राज रहेगा मंगाल का अविकास तब तक संबव नहीं है जब तक यहां तोला बाजों का राज रहेगा बंगाल का विकास तब तक संभव नहीं है जब तक कट कल्चर बंगाल में रहेगा बंगाल का विकास तब तक संभव नहीं है जब तक शाचन प्रशाचन गुंडों को आस्रे देंगा बंगाल का विकास तब तक संबव नहीं है जब तक कानून का राज पस्चिम बंगाल में स्थापित नहीं होता ये तब तक संबव नहीं है जब तक पस्चिम बंगाल ये सामान ये जनकी सुनाई करने वाली सरकान यहां नहीं बनती है इसी स्थिति को बदलने के लिए आज पस्चिम मंगाल के कौने कोने से आवाज आ रही है आर अन्योय आर नौउ अन्योय आमरा आशोल परिबरतन चाही आमरा आशोल परिबरतन चाही